हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी जोन पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CISF ट्रेडमैन रिजल्ट 2021 के बारे में यहां पर दोस्तों CISF रिजल्ट को लेकर काफी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि सर भरती परिकिरिया तो पहले ही इतनी लंबी हो चुकी है क्या रिजल्ट की परिकिरिया भी इतनी लंबी रहने वाली है आखिर CISF ट्रेडमैन की जो रिजल्ट है उसे क्यों नहीं डिकलेयर किया रहा है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं और साथी एक और जो कमेंट काफी ज़्यादा जो इन्पॉर्टेंट है जो आप सभी को जानना यहां बहुत ज़्याजरू है क्योंकि काफी सारे कैंड़ेटों का कमे कि क्या सब्सक्राइब की जो पल थे उसे यहां पर बढ़ाया जाएगा या नहीं बढ़ाया जाएगा दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं दो टॉपिक पर बात करने वाले हैं सबसे पहला मुद्द हमारा होगा कि रिजल्ट कब तक आएगी आखिर सी आइस एस कि जो रिजल्ट है उसे यहां पर रोका जा रहा है क्या संभावना बन रही है क्योंकि दोस्तों के मन में यह सवाल इसलिए चल रहे हैं पद बढ़ाने को लेकर क्योंकि जब स्याइस की नोटिफिकेशन जब रिलीज की गई थी इस पर यह साफ साफ डिक्लेयर किया गया थ कि CISF में पदों की बढ़ातरी की जा सकती है और साथी यहां पर पदों में यहां पर घटाउती भी की जा सकती है दोनों चीजों की बातों यहां लिखी गई थी यहां पर आप जाकर वहां पर इंपॉर्टिफिकेशन में उस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर कर देख सकत हैं इसलिए के मन में कहीं न कहीं इस तीज को लेकर कंफूजन है पद तो यहां घटेंगे नहीं जो आपकी 914 पोस्ट है वो हैं अगर पद बढ़ते हैं तो कितने बढ़ते हैं और यहां पर पद बढ़ने से जो कैंड़ेट एक या दो नंबर के लिए यहां पर जो अंसलेक् को निरासा भी देखने को मिल सकती हैं क्योंकि कि जब नियू रिकूरेंट आएगी तो इसमें पद बढ़ाने की बात यहां पर होगी ही नहीं पर ऐसी अभी कोई भी CISF के तरफ से अफिसली अपडेट नहीं दिया गया है कि CISF की यहां पर नियू वेकेंसी आ रही है मीड जिसको लेकर यहां पर कटफ तो थोड़ी हाई जाएगी ही जाएगी क्योंकि नॉर्मली पेपर काफी दाइजी थी और काफी सारे कैंडेट जो हैं पेपर से खुस भी थे क्योंकि CISF के इस दौर में काफी जो है इजी कोशन आये थे जिसके कैंडेट ने काफी अच्छे स नहीं हो पारे थे वह भी सकते हैं पर यहां पर दोस्तों मैं आपको दोनों चीज़ बतायता हूं कि अगर CISF की औफिसल नोटिफिकेशन रिलीज नहीं किया रता है तो यहाँ पर दोस्तों यह बात होगी कि पद बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी वो CISF जानेगी और यहाँ पर हमारे कहने या आपके कहने से जो है पदों में इंक्रीजमेंट नहीं किजा सकती है तो यहाँ पर दोस्तों देखते हैं कि CISF कब तक है इसके बारे में नोटिफिकेशन जारी करता है या नहीं करता है या आप सभी के लिए इंपोर्टेंट था जो मैंने आपको बता दिया क्योंकि इस बात को लेकर इसलिए चर्चा हो रही थी कि नोटिफिकेशन में दोनों ही कंडिशन दिये हुए थे जो है पदो को हम बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं घटाने की तो बात होगी नहीं यहाँ पर बढ़ नहीं की बात होगी थी लगवग दोस्तो यहां फिन फिन रहादगी अप्रील हो गया मय वो गया अब जून हो गया यहां पर दोस्तों दो मेने का समय पूरा लग चुका यानि कि दोस्तों आपकी जब रिजल्ट आपकी जब एक्जाम आई थी जब एक्जाम आयूत कराईगी थी उसके बाद ही यहां पर आप 10 या 15 दिन के बाद देख सकते हैं कि lockdown की परिकरिया स्टार्ट होगी थी जिसके अंदर यहां पर उनी करमचारियों को बुलाई जा रहा था जिनकी काफी जदा ओ सकता थी और सारे बाकी सारे करमचारियों को यहां पर work at home के लिए तो work at home से दोस्तों आप सभी क की रिजल्ट तो प्रिपेर नहीं की जा सकती है इसके चलते कहीं न कहीं रिजल्ट में देरी हो रही है तो यहां पर दोस्तों आप जो है काफी जगा अपर unlock की परिकरिया हो चुकी है और unlock की परिकरिया के कारण करमचारियों को 25 परसंट यहां पर work पे बुलाय जा रहा है कि जन्कि ज्यादा आऊ सकता है क्योंकि दोस्तों आऊ सकता है उसी के कारण यहाँ पर जो बलाया जा रहा है और धीरे दिररी करके यहाँ पर जो आप सभी के लिए करमचारी Department को और जड़ा इंप्रूब भी किया जाएगा क्योंकि रिजल्ट को लेकर काफी देरी हो चुकि यह भरती परकिरिया में भी काफी लंबा समय लग चुका है क्योंकि आपको पता है कि भरती कब की है यहाँ पर आपने फॉर्म कब भरा है और यहाँ पर एक्जाम कब हो यह इस चीज को आप भी जानते हैं तो रिजल्ट से जड़ी हुई आप यह अपडेट जान सकते हैं कि जो मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि यहाँ पर जून में तो यह दोस्तो आपकी 100% है कि रिजल्ट यहाँ पर आप सभी क्लिक्ट आ रहे हैं लगभग जो रिजल्ट की प्रोसेस है वो यहाँ पर 70-80% जो पूरी हो चुके है और यहाँ थोड़ी सी बाते हैं थोड़ी सी और वर्क है उसके उसके बिना पर आपकी रिजल्ट जारी हो जाएगी और साथी दोस्तो रिजल्ट जारी होने के बाद जो कैंडेट की डिमांड आ रही है कि इसमें पदों में थोड़ी इंक्रिज्मेंट होगी तो यहाँ पर रिजल्ट पर थोड़ी सी आपको और लेट करने पड़ीगी जून के जगा पर जुलाई पर जा सकती है पर दोस्तो ऐसा अभी तक जो है CISF की तरफ से अपडेट नहीं दिया गया है तो इसलिए दोस्तो अभी पदों की बढ़नी व से आपको देखनी को नहीं मिल सकती है क्यों क्योंकि वर्किंग जो प्रोसेस है वो काफी जाड़ा स्लो है करमचारियों के वज़ा से क्योंकि आधे की रिजल्ट्ट जो है अभी तक जारी कर दी गई पर करमचारियों के ना वर्ग करने कारण यहां पर आपकी रिजल्ट की प्रोसेस में थोड़ा सा डीले हो रहा है और यह जाया डीले आपको नहीं करना है सबसे पहले आपने चैनल स्टडी जोन के माध्यम से आप तक अपडेट कर देंगे वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा अगर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं इस टाडी जोन को तो सब्सक्राइब जोर करिएगा क्योंकि सिया यह नई अपडेट या नई रिकुर्णेंट की अपडेट सबसे पहले आपको हमारे चलने स्टडी जोने मिल जाएगी तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में तब तो जाहिंद हुए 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 अजय को हुए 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 अजय कर दो